मैं डॉक्टर इतु जैन मैं एक होमेपति कंसल्टेंट हूं और मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहती हूं स्किन डिजीजस के बारे में स्किन डिजीजस एक अपने आप में बहुत ब्रॉड टॉपिक है इसके सब कुछ तुम्हें आज नहीं बता सकती पर आपकी कोई भी क्यूरी है आपकी कोई भी पर्सनल प्रॉब्लम है आप में को मैसेस कर सकते हैं उसके लिए में आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाके दूब्रस 가운데 आसे नहीं में आमड़म बताओंगी साहसे मिन इनका प्रॉबंशन बताओंगी और साथ में होमेपथिक ट्रेट्मेंट्स भी बताओंगी तंस सबसे पहले अपना आते हैं इनके टाइपZ में यह दौपर Ini ऑ-다 Wer cen efRich Remember इसा पि सापिर्ट'Tन पर बहुत मुश्फिल से ठीक होता हैं जो जने क्या वहां। इसके अलावा जैसे हो जाता है आपका chemical कि contact में रहना जैसे जो लोग factories ने work करते हैं या chemist होते हैं उनका continuous एक chemical के contact में रहते हैं तो इसके वजह से उनको diseases होना जनरली फिमेल्स में चीज होती है कि जाधा soaps और detergent के contact में आनेगी वजह से हाथ में उनके काफी disease हो जाती है पर्मारेंट में आते हैं तो पर्मारेंट भी एक टफ टॉपिक है कि पर्मारेंट जो स्किन डिजीजिस होती है वो या तो ठीक नहीं होती है जल्दी जल्दी ठीक होने के बाद भी वो कभी भी रिटर्न आजाती है जैसे सोराइसिस होता है यह सारी पर्मारेंट में आती है इसके अलब आपन modality देखें, इसके modality भी होती है, modality में क्या होता है कि मतलब आपका किसी particular time पे वो increase होना और decrease होना, जिसे कि कुछ diseases होती है जो सिर्फ winters में ही आपको आती है, विंटर्स में मतलब आपको जब भी winters आएगा, आप सो skin diseases बढ़ेगी और winters जाने के बाद वो कम हो जाती है तो आप सो इसके ठीक होगी, बटो दुबारा winter आने पे वापस वो re-origin हो जाता होना, जिसे dry skin, sorices generally winters में ही होते है, then some diseases होती है, जो की गर्मियों में, summer's में increase होती है, जिसे आपने देखा होगा पसीने की वज़े, sweating की वज़े से आपको वहाँ पर skin rashes, eating, painful, scratches होने के बाद, bleeding, इस सारी चीज़ें दिखाई रेती है, generally ये folds में होती है, आपके जितने भी folds होते हैं, आपके hands के, जहाँ joints होता है, fold होता है, वहाँ जहाँ पसीना जादा आता है, आपके genital area में, आपके, जहाँ jeans वगरा पैनते हैं, तो वह पर particular वहाँ पर sweating जादा होने की वज़े से, eating, lesins, rashes, redness, discoloration, ये सारी चीज़ें होने लग जाती है, कोई-कोई diseases होती है, जो सिर्फ rainy weather में आती है, rain, rainy weather में generally जो diseases होती है, वो फ्वड़ा सा पस वाली होती है, कि उसमें पस cells आते हैं, इसके अलाबा आते हैं, अब symptoms में, symptoms में आएंगे, तो वह ये मैंने आपको बताया, कि इसको अपन बताती हूं, जैसे कि appearance के according में आपको बता रही हूं, तो और फे उसके अलाबा आता है, symptoms में, lesions के बाद, eczema होते हैं, eczema में क्या होता है, उसमें skin lesion भी हो जाते हैं, आप हुझा scratch करते हैं, वहाँ पर एक दम dry skin हो जाएगी, circle में, आपको वहाँ पर swelling हो जाएगी, irregular circles हो जाएगे, sometimes जैसे आप scratch करते हैं, तो lines बन जाती हैं, और उस जगे पर scratch की जगे पर bleeding हो जाना, इची होना, burning होना, ये सारी चीज़े होती है, इसके अलाबा होती है, जहाँ पर पर्स भी formation हो जाता है, वहाँ पर घाओ जिसा बन जाता है, और वहाँ से skin दीरे-दीरे muscles तक पहुंच जाता है, deep भी होता जाता है, sometimes, then cracks, cracks हो जाना आपके heels में cracks होना, आपके hands में cracks हो जाना, skin भी sometimes dryness की वज़े से crack होती है, then एक होता है, growth होना, extra growth होना, जिसको अपन words बोलते है, मस से बोलते है, वह skin को कहीं कहीं पर भी irregular growth हो जाती है, तो इसको अपन बोलते है words, then discoloration, discoloration मतलब sometimes आपने देखा होगा, discoloration हो जाना, आप skin में brown patches, yellow patches बन जाना, then एक होता है, आपका pimples, एक भी symptoms है, जिसमें आपका pimples होते है, voice होते है, जो कि आपको voice face पे generally हो जाते है, then अब अपन आते हैं, causes में, cause देखेंगे तो यह generally bacterial, fungal, parasite, then आपके generally यह causes होते है, इसके अलाबा, आपको genetic causes भी होते है, then किसी illness के वज़े से भी होते है, जैसे आपको diabetes, thyroid, कोई illness है, उसके बाद और skin में itching, rashes आजाना, यह किसी illness के बाद से होना, then इसमें causes में, stress भी common cause होता है, और stress की वज़े से सोराइस, eczema हो जाते है, alopatia erecta हो जाता है, alopatia erecta आपने देखा होगा, generally यह stress की वज़े से होता है, और पैचिस में हेल्स चले जाना, then यह भी एक skin disease है, then यह जो होती है, autoimmune disease of weakness of आपकी immune system की weakness की वज़े से होती है, then अब आपन आते हैं, prevention में, prevention जो है, सबसे पहले आपको skin disease के लिए prevention के लिए चाहिए कि आप कभी भी कोई भी चीज यूज करते हैं, wash करके करें, आप कोई भी च इसके contact में नहीं आना, यह even किसी disease person के भी आपको contact में आने से बचना होता है, तो यह आपके prevention में आता है, then public places जो होती है, generally जैसे आप में gym हो गया, train होगी, buses होगी, जो public places होती है, वहाँ पर हर जाके touch नहीं करना, क्योंकि वहाँ पर dermatitis वही आपका किसी भी disease person या बहुत ज जाती है, then आपको proper sleep लेना ज़रूरी होता है, आपको stress से बचना ज़रूरी है, proper diet लेना ज़रूरी है, जिसके आपका immune system जो होता है, वह आपका ठीक रहे है, then vaccinations जो होती है, जैसे stick and box वगरा के लिए vaccinations वगरा भी होती है, तो आपको अपनी vaccinations पूरी लेना, then अपनी skin को moisture रट जैसे आप बार-बार hand wash करते हैं, या soap detergent के contact में आते हैं, तो dryness की वज़े से skin disease होती है, तो आपको moisture करके अगर रखते हैं, तो जल्दी disease condition में नहीं आती है, then protect करना excessive cold से, heat से, wind से, इन सबसे protect करना भी ज़रूरी, क्योंकि बहुत सारी diseases होती है, वही ठंड में मैंने जसे बताया, जादा ठंड की वज़े से, heat की वज़े से होती है, sweating वगरा में sun के exposed की वज़े से, तो और काफी cold winds जो होती है, hot winds होती है, उसकी वज़े से skin diseases हो जाना, तो यह सब आपके prevention में आ जाता है, अब आते हम अपना homeopathic treatment में है, homeopathic treatment मैंने जैसे पहले भी आपको बता होगी, homeopathic treatment आपके cause पर डिपेंड करता है, और आपकी symptoms पर डिपेंड करता है, कि आपको क्या symptoms मेल रहे हैं, but मैं थोड़ी भी आपको medicines बताती हूँ, जिसे सबसे पहले होती है, sulfur medicine, जो कि आपकी aging, especially summer weather की aging होती है, rashes होते हैं, ulcers होते हैं, disease होती है, उसमें work करती है, अगर miserium medicine होती है, then अगर आपको बहुत जादा फोल्ड में अगर आपके skin disease हो रही है, sometimes आपने देखा हो कान के पीछे आपको erosion type का बन जाता है, और उसमें से पर्स type का निकलता है, तो यह होती है, इसके लिए होती है medicine, graphitis, graphitis medicine होती है, और इसके लावाँ जो और भी skin disease है, जिसे vary करता है person to person, और उसके लिए आपके homeopathic doctor से मिलना बहुत ज़रूरी है, अगर आप मुझसे भी consulting लेना चाहते हैं, तो आप मेरे gmail ID पर मुझसे भी consulting ले सकते हैं, मैं आपको इसके consulting दे सकती हैं, medicines जो है आप अपने आपने ही लेंगे, क्योंकि हर medicines का एक अलग symptoms होता है, हर persons की अलग medicine हो जाती है, मैं आज को इसमें medicines के बारे में काफी कुछ बताऊंगी, और आपके कोई भी क्योरी है, तो आप मुझे message कर सकते हैं, मैं उसके लिए आपके लिए वीडियो बना अप्रोड करूँगी, थैंक्यू